हेलो दोस्तों, welcome to Hari technical. दोस्तों आज का जो मैं वीडियो लाया हूँ दोस्तों, छोटा सा वीडियो है, इसमें दो ट्रिक बताऊंगा आप लोगों को, जिसके लिए आपको मदद मिलेगा LED bulb circuit को repair करने में। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इस तरह का देखिए कभी-कभी फॉल्ट आएगा आपको पास, कभी कैपेसिटर का जो ऊपर का प्लास्टिक अगर निकल जाए तो समझिए ये कैपेसिटर ख़राब हो चुका है। ये नया फॉल्ट है, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। इससे क्या होता है, इसका अंदर का जो लिक्विड रहता है वो सूख जाता है, उसके वजह से ये हो जाता है, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखिएगा, इस तरह का अगर कोई भी प्लास्टिक अगर निकल जाए कैपेसिटर का, तो दोस्तों आप क्या कीजिएगा, कैपेसिटर चेंज कर दीजिएगा अगर आपका एलईडी ग्लो नहीं कर रहा होगा तो, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया दोस्तों पहला ट्रिक। और दोस्तों दूसरा ट्रिक जिस, जिसमें, जिसका मैं वीडियो बनाया हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, कि अगर IC fault है, देखिए ये आईसी ख़राब है, तो इसका पीएफ लगा के आप इसको ओके कर सकते हैं। तो ये दोस्तों ये अगर वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा, जिन दोस्तों का ज़्यादातर आईसी ख़राब होता है उन दोस्तों के लिए। तो ये दोस्तों छोटा सा वीडियो लाया हूँ और छोटा सा ट्रिक है, तो ये दो ट्रिक आप हमेशा याद रखिएगा। और दोस्तों ये, ये जरूर देखिएगा आईसी का जो IC fault है, ये देखिए इस तरह का पीएफ लगा के आप आईसी ओके कर सकते हैं, बिना आईसी चेंज किए हुए आप circuit को ओके कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसका, इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके जरूर देख लीजिएगा और जानिएगा, समझिएगा, सीखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये video Achcha लगा तो video को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और दोस्तों Bell icon press करना मत भूलिए। Thank you for watch Hari technical, thanks.